उस समाज में नवयुवा लोग सबसे ज़्यादा दुख झेलते हैं, जहाँ पर मरे हुए लोगों की ठीक से देखभाल नहीं की जाती। जब लोग मरते थे, कुछ खास चीज़ें की जाती थीं, जिससे कि वो आपके ज़रिए जीने की बहुत शक्तिशाली कोशिश न करें। आप उनके वंश से दूरी बनाते हैं, ताकि ये जीव एक फ्रेश जीवन की तरह खुद को व्यवस्थित करते हुए जीवन जिए। अभी कुछ ही दिनों बाद महालय अमावस्या है। ये साल का वो समय है जब आ, हम सर्दियों में दिन और रात के बराबर होने के दिन के करीब होते हैं। ये साल का वो समय है जब धरती में स्त्री गुण सबसे ज़्यादा होता है, खासकर उत्तरी गोलार्ध में।
The feminine quality of the planet is more enhanced.
धरती का स्त्री गुण और ज़्यादा बढ़ जाता है। तो प्रभावशाली स्त्री गुण वाले पितृपक्ष या महालय अमावस्या को ऐसे समय के रूप में भी देखा जाता है जब
Our respects, regards and obeisance be paid to
हम हमारे पूर्वजों को सम्मान और आदर देते हैं। पूर्वजों का क्या महत्व है? वो तो मर गए हैं, अब हम उनकी चिंता क्यों करें? वेल, प्रॉब्लम ये है कि आप जैसे आज हैं, आज की दुनिया में आप लगातार गूगल पर होते हैं। शायद आपको लगता हो कि आपको गूगल वाली औरत नहीं पैदा किया है। जिन लोगों को हम पूर्वज कहते हैं, ज़रूरी नहीं कि वो यहाँ वहाँ भटक रहे हों और पेड़ों पर झूल रहे हों, पर वो आपके अंदर जीते हैं। आपके अंदर आपके वंश का असर कितना अब भी ज़िंदा है। एक स्तर पर ये आपका जीवन समृद्ध बनाता है और दूसरे स्तर पर यह आपका जीवन गुलाम बनाता है। हम जो हैं जैसे भी हैं, वो सिर्फ़ अपने पूर्वजों की वजह से हैं। उन्होंने जो सीखा, वो जो जानते थे, उनके हुनर, उनकी तकनीकें, उनके जीवन की समझ, हमने जाने अनजाने में ये चीज़ें अपने अंदर उतारी हैं, हम सभी ने। साथ ही साथ अगर आप उन्हें अपने भीतर बहुत ज़्यादा मजबूती से जीने देंगे तो आपका अपना जीवन अपना नहीं होगा, क्योंकि तब मुर्दों को कम मत समझिएगा, वो आपके माध्यम से जीने की कोशिश करेंगे।
इसीलिए इतनी सावधानी बरती गई है, किसी एक संस्कृति में नहीं, दुनिया भर की सभी संस्कृतियों में लोगों के मरने पर कुछ चीजें की जाती थीं ताकि वो आपके जरिए जीने की बहुत शक्तिशाली कोशिश न करें, क्योंकि अगर वो आपके जरिए बहुत मजबूती से जिए तो आपका जीवन बर्बाद होगा, यानी कि आप एक फ्रेश जीवन नहीं होंगे, आप एक तरह से पुराने जीवन की एक कार्बन कॉपी होंगे। जिस तरीके से आप बैठते हैं और खड़े होते हैं, शायद आप इसे अपनी जिंदगी की शुरुआत में न समझ पाएं। जब आप 18-20 साल के थे तो आपने सोचा था कि आप पक्का अपने पिता या माँ जैसे नहीं बनेंगे। आप वैसे बिल्कुल भी नहीं बनना चाहते थे। आप समझे, मैं आज़ाद ख्यालात वालों की बातें कर रहा हूँ। लेकिन जब आप 45 के होते हैं तो आप उन्हीं की तरह बैठते हैं, खड़े होते हैं और बातें करते हैं, है ना? अनजाने में आपका शरीर उन्हीं की तरह चलता है।
So every culture always took care to distance themselves from the dead in so many different ways.
इसलिए हर संस्कृति ने हमेशा कितने ही अलग अलग तरीकों से खुद को मृतकों से दूर रखने का ध्यान रखा है। भारत में हमने विस्तृत तरीके विकसित किए, एक समय चुना जब हम इस दिशा में ज्यादा से ज्यादा चीजें कर सकते हैं ताकि साल दर साल हम ज्यादा से ज्यादा दूरी बना सकें। तो ये वर्ष का वो समय है जिसे पितृपक्ष कहा जाता है, यानी कि ये पूर्वजों की देखभाल करने का समय है। शायद आप उन्हें जानते हों, शायद न जानते हों। आमतौर पर 12 पीढ़ियों तक पूर्वजों की देखभाल की जाती है ताकि वो आपके माध्यम से जीने की कोशिश न करें। आप उनके वंश से दूरी बनाते हैं ताकि ये जीव एक नए जीवन की तरह खुद को व्यवस्थित करते हुए जीवन जिए, खुद को एक नई संभावना बनाए और बस अतीत का दोहराव न बन जाए।